गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं आरती आप सभी का नोटबुक आईएएस में हार्दिक स्वागत करती हूँ। आई होप आप अच्छे से पढ़ रहे होगे, आप सब अच्छे से पढ़ रहे होगे, सारा शेड्यूल सेट किया होगा आपने, क्योंकि एग्जाम्स को बहुत कम टाइम बचा है। मैं आपको डेली बता रही हूँ कि आर ओ ए आर ओ का जो एग्ज़ाम था वो तो हो चुका है भाई। कुछ लोग बोल रहे हैं कि पेपर आ, मतलब लीक हो गया है तो हो सकता है पेपर कैंसिल हो जाए। देखिए जिन मतलब जिन्होंने अच्छी प्रिपरेशन की है ना उनको दुख होता है इस बात पे कि पेपर लीक हो गया, इतनी मेहनत करके गए, इतना पैसा इन्वेस्ट किया आने जाने में और इतना टाइम इन्वेस्ट किया, तो उनको बहुत दुख होता है इस बात पे। जिन्होंने नहीं पढ़ा वो तो भाई बल्ले बल्ले मना रहे होंगे, अच्छा हुआ कैंसिल हो गया, अगली बार जब होगा तो अच्छे से दे, देने जाएंगे। वो अगली बार भी अच्छे से देने नहीं जाएंगे। लेकिन क्या है, जिन्होंने मेहनत की है ना उनके लिए बुरा लगता है ये सोच करके कि इतनी मेहनत से पढ़ रहे होंगे, महीनों से पढ़ रहे होंगे, वो इतनी मेहनत की होगी उन्होंने और इतनी दूर भी गए होंगे। देखिए पीसीएस का पेपर सत्रह मार्च को हमारा है और कुछ बच्चे अभी घर गए होंगे अपने, क्योंकि होम टाउन में सेंटर पड़ता है आपका, तो वहाँ पे क्या पेपर देने गए होंगे कि चलिए पेपर देकर आते हैं, एक हफ्ता उनका यहाँ पे बर्बाद हो गया, तो ये ये तो पेपर गया ही गया उनसे, और यूपी पीसीएस में थोड़ा सा उनको बैक हो जाएगा क्योंकि एक हफ्ता उनका बर्बाद हो गया। कोई बात नहीं, आप अच्छे से मोटिवेटेड होकर पढ़िए, क्योंकि देखिए अच्छी चीज़ें खराब चीज़ें सबकी लाइफ में होती रहती हैं। हमें क्या करना है, हमेशा पॉजिटिव रहना है, पॉजिटिव सोचना है कि चलिए ठीक है एक चीज़ खराब होगी ना, हम दूसरी चीज़ें फोकस करें, क्योंकि ऑप्शंस की कभी कमी नहीं होती है। आप कभी भी चाहे तो पॉजिटिव सोच रख करके आप आगे बढ़ सकते हो, अच्छा कर सकते हो, ठीक है। तो अच्छे से डेली पढ़ते रहिएगा। अब स्टार्ट करते हैं हमारा आज का इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS का जो सेशन हमारा है। कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हम डिस्कस करेंगे, कुछ पॉलिटिकल हैं, कुछ जोग्राफिकल हैं, कुछ इकोनॉमिकल हैं, कुछ हिस्टोरिकल भी हैं, तो हम सबको कवर करेंगे ताकि एग्जाम्स में अगर हमारा कोई भी टॉपिक CURRENT AFFAIRS से आता है तो यहाँ से वो बाहर ना जाए, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। हमारा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पहला टॉपिक है क्या है, seven Indians who faced death row in Qatar returns home. आपको पता होगा कतर में क्या हुआ था, हमारे कुछ आ, मतलब भारतीय थे ऑफिस, कुछ भारतीय हमारे थे ऑफिसर्स क्या थे कतर में काम कर रहे थे, तो उन पर एलिगेशन लगाया गया कि इन्होंने जो खुफिया जानकारी है कतर की वो इजराइल के साथ शेयर की है, जो कि अपने आप में वहाँ के हिसाब से गैर कानूनी, और उसके, उसके परिप्रेक्ष्य में उनको क्या हुआ था, मृत्युदंड सुनाया गया था, मृत्यु मतलब उनको डेथ सेंटेंस दिया गया था। लेकिन क्या हुआ, अभी हमारे जो हमारे पीएम हैं इंडिया के, वो उनके मतलब रिलेशनशिप्स वगैरह जो हैं, जो फॉरेन कंट्रीज़ है, कतर हो, यूएई हो, दुबई हो, मतलब कहीं से भी हो, उन्होंने बहुत अच्छे रिलेशनशिप मेंटेन कर रखे हैं। जो हमारी विदेश नीतियाँ बहुत अच्छी चल रही हैं अभी, तो उन्होंने बातचीत करके वहाँ से क्या किया है कि उनको छुड़ा लिया है और वो हमारे यहाँ पे वापस आ रहे हैं। तो उसके बारे में ये न्यूज़ रही है, ठीक है, आप इतना याद रखिएगा। आपसे पूछ सकता है कि किस देश पे ऐसा हुआ था, तो कतर है, हमारे ऑफिसर्स थे, इंडियन ऑफिसर्स जो वहाँ पे काम कर रहे थे, उन पर ये एलिगेशन लगाया गया था। आपसे एक बार लोकेशन पूछ सकता है कि कतर कहाँ पे है, तो कतर देखिए, कतर ये है, ठीक है, कतर की लोकेशन ये है, सऊदी अरेबिया है यहाँ पे, ये रियाद है। ये सारी चीज़ें आपकी हो सकता है कि एग्जाम में ना क्वेश्चन ये ना पूछे कि कहाँ से बिलोंग करता है, वो क्वेश्चन आपसे पूछे कि जो जोग्राफिकल लोकेशन है वो कहाँ पे है। देखिए यहाँ पे गल्फ, पर्शियन गल्फ हमारी है, ये गल्फ ऑफ ओमान है यहाँ पे, ठीक है, गल्फ ऑफ अदान है, ये ज्योग्राफिकल लोकेशन अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप ये सारी चीज़ें एक बार याद कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन आपको घुमा फिरा के हमेशा पूछता है। और इंडिया हमारा ये रहा, ये सारा हमने यहाँ पे सेट किया है, ठीक है। चलते हैं यहाँ पे, इसी इसी से एक रिलेटेड आर्टिकल है जो हमारा विपक्षी दल है, मतलब जो भी विपक्षी दल है उन्होंने भी प्रशंसा की है इस बात की कि चलिए ठीक है, आपने जो काम किया है, मतलब भारतीयों को वहाँ छुड़ा कर लाए हैं, वो बहुत अच्छा काम किया है, लेकिन क्या है विपक्ष विपक्षी हैं तो थोड़ा तारीफ करेंगे, थोड़ी कमी तो निकालेंगे ही। उन्होंने बोला कि थोड़ा डिले कर दिया आपने, मतलब थोड़ा ताना एक तरीके से कहा है। तो क्या कहा है, Congress welcomes releases of ex navy personnel personnels but says government didn't act on time. उन्होंने बोला है कि जो गवर्नमेंट है उन्होंने सही टाइम पे सही डिसीजन लिया, थोड़ा टाइम ले लिया उन्होंने बस, लेकिन हमें पता है कि क्या है, जो विपक्षी दल होता है वो हमेशा गवर्नमेंट की कमियां निकालता ही निकालता, तो वही किया गया है। तो बी ए पी एस का फुल फॉर्म अगर आपसे पूछता है तो क्या है, बोचन सनवासी है, बोचन सनवासी अक्षर पुरुषोत्तम स्वामी नारायण संस्था। ये संस्था है इंटरनेशनल लेवल पे काम करती है, बहुत सारे अच्छे अच्छे काम करती है, इकोनॉमिकली है, सोशली बहुत स्टेबल है अपने आप में। तो ये क्या कर रही स्टार्ट हो रहा है, अस, आ, लिखा है और social spiritual Hindu faith with its root in the Vedas. ये किसको किसको मतलब प्रमोट करता है, तो हमारे जो हिंदू फेथ हमारा है वेद्स वगैरह में उसको प्रमोट करता है ऑल ओवर वर्ल्ड में। It is based on the Vedic teaching propagated by the Bhagwat Swami Narayan. अगर आपसे पूछता है कि कब से स्टार्ट हुआ था, तो ये स्टार्ट हुआ था सत्रह सौ इक्यासी से अठारह सौ तीस के बीच में। और क्या पता, क्या बताता आपको, जो भी हमारी भगवत गीता वगैरह हैं, जो भी हमारे पुराने थॉट्स वगैरह हैं, वेदास वगैरह हैं, उनकी टीचिंग्स प्रोवाइड करता है लोगों को। जो हमारा हिंदू धर्म उसको ऑल ओवर वर्ल्ड में प्रमोट करता है, उसकी जो सही सही चीज़ें हैं, अच्छी चीज़ें हैं, वो ऑल ओवर वर्ल्ड में फैलाने का काम करता है। It was formally established by in nineteen zero seven. जो अगर आपसे पूछता है कि इसकी स्थापना कब थी, उन्नीस सौ सात में हुई थी। इसके अगर बात करें स्थापना किसने की थी, तो ब्रह्म स्वामी ब्रह्म स्वरूप शास्त्री जी थे महाराज, इन्होंने इसकी स्थापना की थी 1907 में, ठीक है, आप याद रखिएगा। अगर बात करें और क्या है, founded on the pillars of the practical spirituality, the BAPS reaches reaches out uh, far and wide to the address spiritual more and social challenges and issues. जो भी इश्यूज हैं सोशल और चैलेंजेस वगैरह हैं, उनको क्या करता है, जैसे कोई भी समाज में कोई बुरी चीज़ फैल रही है उसको लोगों को वो लोगों को बताते हैं कि चीज़ें गलत हैं, ये सारी चीज़ें काम करने, ये सारी चीज़ें क्या है वो कर रहे हैं। अगर आपसे बात करें कि और क्या सिखाते हैं तो बोलते हैं नो अल्कोहल, मतलब दारू वगैरह नहीं पीनी चाहिए, no addiction, no adultery, no meat, no impurity और body and mind are the five life times views of B A P S followers. उन्होंने बोला है कि ये पांच चीज़ें आप फॉलो करो कि क्या करो, आप अल्कोहल मत पियो, एडिक्शंस मत रखो किसी चीज़ का, अडल्ट्री मत करो, मीट वगैरह मत खाओ और अपने आप को शुद्ध रखो, इम्प्योरिटीज़ वगैरह अपने अंदर कुछ भी ऐसी ना रखो। ये सारी चीज़ें जो पांच चीज़ें हैं ये फॉलो करने के लिए बोलते हैं, ठीक है। Its global network of mandirs and centres host many moral, social, cultural and spiritual activities. क्या करता है, बहुत सारी जो स्पिरिचुअल एक्टिविटीज़ हैं ऑल ओवर वर्ल्ड में इंटरनेशनल लेवल पर ये बहुत सारी चीज़ें कंडक्ट कराता है। उसी का हम एग्जाम्पल एक बार एक देख रहे हैं, ठीक है। Education and women development are others focus area. मतलब क्या कर, देखिए एक संस्था होकर के ये क्या कर रहा है, एजुकेशन पे फोकस करता है, वुमेन से डेवलपमेंट पर भी फोकस करता है, अच्छी चीज़ें कर रहा है। ये नहीं कि जो हम देखते हैं ना कि पुराने मंदिर होते हैं, मतलब बुरी नहीं है चीज़ें, लेकिन क्या होता है वो चीज़ समाज को ना पीछे खींचने का काम करते हैं, अंधविश्वास फैलाते हैं, गलत रूढ़ियाँ फैलाते हैं, तो वो चीज़ें एटलीस्ट नहीं कर रहे हैं। ये क्या कर रहे हैं, अपने आप में अच्छी चीज़ें एजुकेशन के, एजुकेशन को प्रमोट कर रहे हैं, वुमेन्स डेवलपमेंट को प्रमोट कर रहे हैं, तो ये अपने आप में बहुत अच्छी चीज़ें हैं, ठीक है। It is also engaged in a variety of humanitarian activities, बहुत सारी मानवीय कार्यों में भी मतलब ये संलग्न रहते हैं, बहुत अच्छे अच्छे काम भी करते हैं। फिर क्या है, अगर बात करें ये है क्या, बी ए पी एस एक्चुअली हो, होता क्या, ये क्या है, तो एक एन जी ओ है with a consult, uh, consultative status with the Economic and Social Council of the United Nations. United Nations की एक सोशल काउंसिल है, उसका पार्ट है एक तरीके से। तो देखिए बहुत अच्छी संस्था है जो ऑल ओवर वर्ल्ड में काम कर रही है, वो भी किसके, इंडिया के लिए, हिंदू धर्म के लिए काम कर रही है, अच्छी चीज़ें फैला रही है, ठीक है। अगर लोकेशन देखें, अगर कतर के देखें, मैंने पहले ही आपके साथ शेयर किया कतर के लोकेशन, तो कतर ही है, पर्शियन गल्फ है, ये अरेबियन सी है, इंडियन ओशन यहाँ पे हो जाएगा। अगर आपसे पूछता है कि इसके नेबरिंग कंट्रीज़ कौन कौन सी है, तो यहाँ पे कुवैत हो जाएगा, यहाँ पे ईरान है, यहाँ पे बहरीन है, अबू धाबी है, यूएई यहाँ पे है। आपसे यूएई पूछ सकता है, जो बी ए पी एस मैंने आपको पढ़ाया है, जो मंदिर बनाया जा रहा है वहाँ पर उद्घाटन फोर्टीन फाइव को किया जा रहा है, फोर्टीन फाइव को किया जा रहा है। अगर आपसे पूछता है कि फोर्टीन फाइव को कहाँ पे मंदिर का उद्घाटन किया गया है, तो यूएई में किया गया है, बी ए पी एस संस्था है, ठीक है। यहाँ पे सऊदी अरेबिया है, ओमान है, यमन है। ये मैंने एक आर ओ आर ओ क्वेश्चन भी देखा था, उसमें आई थिंक पूछा था कि यहाँ पे जो जहाँ पे जो कंट्रीज़ वगैरह हैं उनमें कौन सा एक ऐसा है जो यहाँ से बिलोंग नहीं करता है, क्वेश्चन पूछा था आपका इससे। तो आप ना एक बार अच्छे से ध्यान से देखा करिए, जो भी लोकेशंस वगैरह होती है ना उनसे क्वेश्चन जरूर पूछता है। ज्योग्राफिकल देखिए क्या होता है, जैसे कोई भी टॉपिक चर्चा में, कोई देश चर्चा में बार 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 आ रहा है ना, तो उसके आसपास कौन से देश है, कौन सी झील है, तालाब कौन सा है, समुद्र कौन सा पड़ता है, कौन सा महासागर है, वो किस चीज़ के लिए फेमस है, ये सब चीज़ें देखते रहा करिए कि क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में ऐसे ही पूछे जाते हैं, ठीक है। देखिए हमारे, मैंने बताया आपको जो हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी हैं वो यूएई के साथ ना या और भी अलग अलग कंट्रीज उनका बहुत अच्छे रिलेशनशिप बना कर रखे हैं, मतलब रिश्ते बनाने बहुत आगे हैं, ये बहुत अच्छे तरीके से मेंटेन करके रखा है उन्होंने। इतनी सारी इतनी सारी बार मीटिंग्स हुई हैं यहाँ पे, अब या वहाँ पे विजिट किया है, देखिए दो हज़ार पंद्रह में किया है, दो हज़ार सोलह हो गया, सत्रह हो गया, अठारह हो गया, उन्नीस हो गया, कंटिन्यूसली चीज़ें चल रही हैं अपने आप में, ठीक है। अगर बात करें हमारा यूएई और इंडिया के बीच कौन-कौन से और एग्रीमेंट्स हुए हैं, हम कौन-कौन से एस्पेक्ट्स पे कौन-कौन मुद्दों पे बात कर रहे हैं, एक दूसरे को कैसे सपोर्ट कर रहे हैं, ये अपने आप में भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है इन चीज़ों के बारे में। तो एक बार देखते हैं क्या लिखा है। लोकल करेंसी सेटलमेंट सिस्टम हमारा है यूएई के साथ, ठीक है, क्योंकि हमारे बहुत सारे लोग वहाँ पे रहते हैं ना, हमारा बहुत डायस्पोरा वहाँ पे बहुत सारे लोग रहते हैं, काम करते हैं, इसलिए क्या किया गया, एक तरह के लोकल करेंसी सेटलमेंट किया गया है। करेंसी सेटलमेंट जो सिस्टम हमारा है L C C L C S S is a mechanism that, uh, that enables cross-border transactions between two countries to be conducted in their respective dom-, uh, domestic currencies. क्या होता है, जो दो कंट्रीज होती हैं, जैसे मान लीजिए ये हमारा यू, ये यूएई है, ठीक है, ठीक है, ये इंडिया है। इन दोनों के बीच ना करेंसी मतलब कोई रह रहे हैं, काम कर रहे हैं, करेंसीज वगैरह बहुत आना जाना चीज़ों का हो रहा है, पैसे लेन देन बहुत हो रहा है, तो ऐसा सेटलमेंट कर लेते हैं कि आप एक दूसरे को पेमेंट जो है वो अपनी लोकल करेंसी में कर सकते हो। ठीक है, क्या लिखा हुआ इसमें, it allows exporters and importers to invoice and mark payment in their local currencies, reducing the reliance on a third party currency and such as the US dollar. देखिए क्या होता है, जैसे हमारी यूएस डॉलर ना अभी बहुत ऑल ओवर वर्ल्ड में स्ट्रॉन्ग है, तो आप कहीं पे भी जाते हैं ना तो यूएस डॉलर की एक अलग ही वैल्यू होती है। तो होता क्या है, जैसे यहाँ पे जैसे यूएई की कुछ और करेंसी है, हमारे इंडिया की कुछ और करेंसी है, वो दोनों एक दूसरे की करेंसी नहीं ले सकते हैं या हमारे यहाँ काम नहीं आएंगी, लेकिन डॉलर अगर आप लेके इंडिया में आते हो ना तो डेफिनेटली आपके काम आएगी। तो इसमें होता क्या है कि ज़्यादातर ये दोनों सेटलमेंट करते हैं और क्या करते हैं, कहते हैं यूएस डॉलर जो हमारा है उसको रखते हैं हम, उसी के थ्रू पैसे का लेन देन करेंगे। तो इसमें क्या होता है, थर्ड जो पार्टी होती है, थर्ड जो करेंसी होती है, उसको बेनिफिट मिलता है। तो ऐसी चीज़ें ना हो, हम अगर हम आपस में कोई व्यापार कर रहे हैं, हम चीज़ों का लेन देन करें तो बेनिफिट हमें ही हो। इस चीज़ को ध्यान में रखकर क्या किया गया, आपस में जो लोकल करेंसीज हमारी हैं कंट्रीज को दोनों की, उन्हीं में आदान प्रदान किया जा रहा है या लेन देन वगैरह जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट वगैरह है, पेमेंट वगैरह उसी में किए जा रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्या लिखा, L C S S will promote the use of Indian rupees and A E D. A E D जो हमारा है, ये ए ई डी है, ये यू ए ई का है। ठीक है, अगर आपसे पूछता है कि करेंसी क्या है यू ए ई की, तो ए ई डी है। ठीक है, for current accounts and permitted capital account, जो हमारा करंट अकाउंट होता है और कैपिटल अकाउंट्स होता है, उसमें हम यूज़ करते हैं चीज़ें क्या होते हैं, इंडियन रुपीज़ और ए ई डी में ही चीज़ें ट्रांजेक्शन होती हैं। ठीक है, transactions between the two countries अगर बात करें कैसे होता है, the Indian and UAE trade was approx USD 85 billion in 2022। अगर बात करें कि यूएई के साथ हमारा पूरा जो हम ट्रेड करते हैं या जो हमारा एक्सपोर्ट इंपोर्ट वगैरह टोटल कितना है, तो 85 बिलियन डॉलर्स हम हैं वहाँ से ट्रेड करते हैं। ठीक है, U A U A E is the India's third largest trading partner है, while India is UAE second largest trading partner. अगर बात करें हमारा इन, जैसे हमारे हम बहुत सारे हम बहुत जगह से ट्रेड करते हैं ना, अलग अलग जगह से, तो जो यूएई है वो हमारा थर्ड लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है और यूएई के लिए हम सेकंड लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है। ठीक है, आपको याद रखना है। फिर क्या है, linking of the fast payment system of both the countries, क्या किया जा रहा है, बहुत सारे पेमेंट्स वगैरह जल्दी से हो, हो सके इस चीज़ के लिए भी बहुत सारे इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं। ठीक है, और भी चीज़ें देखते हैं। India and the UAE agreed to link the Indian unified, जो हमारा यूपीआई है ना, interface with the Gulf countries in the instant payment platforms. क्या किया जा रहा है, हम तुरंत तुरंत पेमेंट कर पाएँ चीज़ों को, जैसे होता है ना कि पेमेंट करना है, सारा करेंसी इकट्ठा किया फिर भेजा, या फिर कुछ और भी चीज़ें होती हैं, ये चीज़ें जो होती है ना डिले करती हैं चीज़ों को, वो चीज़ें ना हो, तो इसलिए क्या किया गया है, जो हमारा यूपीआई है ना, बहुत सारी कंट्रीज़ में हमारा चल रहा है यूपीआई। अभी हाल ही में आपने चर्चा में देखा होगा श्रीलंका में पेमेंट किया पहली बार यूपीआई से, और भी और भी जगह पे हो रहा है। तो ये चीज़ें हो रही है ना, जिससे क्या हो रहा है हमारा जो पेमेंट सिस्टम है वो बहुत अच्छे से फ्लो कर रहा है या बहुत आसान कर दिया। अभी हम आगे डिस्कस करें कौन कौन सी कंट्रीज ऐसी हैं जिनके साथ हम यूपीआई से पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। In this regard, RBI and the Central Bank of the UAE signed MOU for cooperation for the interlinking their payment and messaging system. अगर आपसे पूछता है कि आरबीआई ने किस कंट्री के साथ एमओयू साइन किया है, किसके बारे में क्या है, पेमेंट इंटरलिंकिंग के बारे में और मैसेजिंग सिस्टम के साथ, तो हमारा क्या है यूएई की, यूएई है वहाँ पे जो सेंट्रल बैंक है हमारा यूएई का सेंट्रल बैंक जो है उसके साथ हमने एमओयू साइन किया है, हमारा आरबीआई ने साइन किया, ठीक है। आईआईटी दिल्ली है, the open campus in Abu Dhabi. Abu Dhabi में क्या किया जा रहा है, आईआईटी दिल्ली का कैंपस खोला गया है। ये अपने आप में एजुकेशन को देखा, अगर एजुकेशन देखा जाए तो एजुकेशन को लेकर बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। अगर आपसे पूछता है कि आईआईटी दिल्ली का कैंपस कहाँ पे खोला गया है, तो अबू धाबी में खोला गया है, ताकि हमारे यहाँ हमारे जो भी वर्कर्स वगैरह वहाँ पे हैं जो सालों से या परमानेंट वहाँ पे रह रहे हैं, या फिर वहाँ पे भी जो लोग लोकल हैं अगर वो पढ़ना चाहें तो वहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। India signs MOU with the Education and Knowledge Department of Abu Dhabi for setting up IIT Delhi campus, ये हमने बता दिया। India's full support for UAE COP twenty eight presidency, तो हमने क्या किया, जो सीओपी ट्वेंटी एट का प्रेसिडेंसी का मुद्दा चल रहा था उसमें हमने यूएई को बिल्कुल सपोर्ट करके, भाई तुम आगे आगे चलो, हम तुम्हारे पीछे पीछे बिल्कुल सपोर्ट करके साथ चलेंगे, ठीक है। PM Modi assured India's full support for UAE COP eighteen, कि हमने लिख लिया ऑलरेडी। कुछ हमने यूएई के साथ रक्षा अभ्यास भी की हैं, इकोनॉमिक पार्टनरशिप भी की हैं, वो सारी हम यहाँ पे देखेंगे। तो देखिए अगर रक्षा अभ्यास की बात करें, द्विपक्ष द्विपक्षीय माने जो कि जो हमारा यू जो संयुक्त अरब अमीरात है उसको हम शॉर्ट फॉर्म में ही बोलते हैं। यूएई में बिलाट द्विपक्षीय नौसेना अभ्यास, डेजर्ट ईगल 11 जो है द्विपक्षीय वायुसेना अभ्यास, ये दो चीज़ें हमने की हैं, ठीक है। बहुपक्षीय अगर बात करें कि द्विपक्षीय मतलब हम सिर्फ इंडिया और यूएई ही से पार्टनर है, द्विपक्षीय का मतलब ये होता है। बहुपक्षीय का मतलब है कि इंडिया है, यूएई और भी कंट्री शामिल हैं इसमें, ठीक है। पिच ब्लैक है ऑस्ट्रेलिया का वार्षिक बहुपक्षीय वायु युद्ध प्रशिक्षण अभ्यास है। एक लाल झंडा करके है, रेड फ्लैग करके होता है, मेरा हिंदी में लिखा हुआ थोड़ा सा आपको अजीब लग सकता है। संयुक्त राज्य अमेरिका का बहुपक्षीय हवाई अभ्यास है, ठीक है। व्यायाम डेजर्ट फ्लैग जो हमारा है वायुसेना अभ्यास है। ये सारी चीज़ें हमारी हैं जो आ, आ, मतलब ये सारी रक्षा से रिलेटेड है यूएई के साथ, ठीक है, इसको याद रखिएगा। बात करते हैं हमारा आर्थिक आर्थिक है ये, ठीक है, इसको ठीक कर लीजिएगा। आर्थिक साझेदारी के बारे में कि हमारे इकोनॉमिकल रिलेशनशिप जो यूएई के साथ कैसे हैं, क्या हैं, ठीक है। बात करें भारत यूएई का व्यापक आर्थिक भागीदारी समझौता जो है पर हस्ताक्षर किए हैं। जेबल ऑन फ्री जोन में एक समर्पित इंडिया मार्ट मार्ट स्थापित करने वाले हैं हम। भारतीय निवेशकों के लिए अबू धाबी अमीरात में विशेष औद्योगिक उन्नत प्रौद्योगिकी क्षेत्र की स्थापना भी करने जा रहे हैं। और अगर बात करें उन्नत तकनीकी के बारे में क्या करने हैं, टेक्नोलॉजी में कौन कौन से हम चीज़ें कर रहे हैं, तो महत्वपूर्ण प्रौद्योगिकियों पर सहयोग का विस्तार करेंगे हम इसके साथ। ई व्यवसाय और ई भुगतान समाधानों को बढ़ावा देने वाले हैं हम उनके साथ। स्टार्टअप्स को बढ़ावा देने वाले हैं यहाँ पर। क्या करने वाले हैं? बहुत सारी चीज़ें कर रहे हैं। स्टार्टअप्स वो हो गए हो गए, ई कॉमर्स हो गया, बहुत सारी चीज़ों को सपोर्ट कर रहे हैं हम उनके साथ, ठीक है। ऊर्जा साझेदारी की बात करें, अगर एनर्जी हम जो उनके साथ कर रहे हैं वो क्या है, तो नई जो ऊर्जा सहित भारत की ऊर्जा आवश्यकताओं का समर्थन करने के लिए नए सहयोगों के अवसर की पहचान करेंगे। देखिए अगर हम बात करें ना, हमारी ऊर्जा जो आवश्यकताएं होती हैं ना, वो ज़्यादातर हम गल्फ कंट्री से ही पूरा करते हैं। उसमें यूएई एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्टनर्स के रूप में हमारे लिए काम करता है, ठीक है। जलवायु कार्रवाई और नवीकरण ऊर्जा के बारे में बात करें अगर, तो क्या है, निम्न कार्बन भविष्य में न्यायसंगत और न्याय न्यायसंगत परिवर्तन बनाने के लिए मिलकर काम कर रहे हैं हम। अगर नेक्स्ट क्या है, green house sorry green hydrogen पर विशेष ध्यान देने के साथ प्रौद्योगिकियों को बढ़ाने के लिए मदद एक संयुक्त हाइड्रोजन टास्क फोर्स की स्थापना करने वाले। तो हमने क्या किया, एक हाइड्रोजन टास्क फोर्स भी इस्टेब्लिश किया है ताकि हम उसमें अच्छे से काम कर सकें, ठीक है। ये सारी चीज़ें किसके लिए हैं, ये सारी चीज़ें हमारी हैं environment से रिलेटेड हैं, जो हम यूएई के साथ मिलकर कर, कर, कर रहे हैं। नेक्स्ट हमारा है रक्षा एवं सुरक्षा के लिए हम क्या कर रहे हैं, उनके साथ तो समुद्री सहयोग बढ़ा रहे हैं, उग्रवाद, आतंकवाद और सीमा पर आतंकवाद के लिए लड़ाई, जो लड़ाई है उसमें साथ में काम कर रहे हैं। सांस्कृतिक सहयोग की बात करें, कल्चरल जो हम सहयोग क्या कर रहे हैं उसमें क्या देखते हैं, भारत यूएई सांस्कृतिक परिषद की स्थापना करने वाले हैं। अगर स्वास्थ्य में बात करें तो क्या टीकों के लिए विश्वसनीय आपूर्ति श्रृंखलाओं का अनुसंधान, उत्पादन और विकास में सहयोग करने वाले हैं। भारत के स्वास्थ्य क्षेत्र में संयुक्त अरब अमीरात की संस्थाओं द्वारा निवेश कर रहा, निवेश किया जा रहा है। मतलब क्या कर रहे हैं, जो यूएई के जो भी साइंटिस्ट वगैरह हैं या डॉक्टर्स वगैरह रिसर्च एंड डेवलपमेंट कर रहे हैं, शिक्षा के क्षेत्र में हो या मेडिकल क्षेत्र में हो, सारी चीज़ों में हमारा सपोर्ट कर रहे हैं और हम भी उनको सपोर्ट प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। शिक्षा सहयोग दे रहे हैं, मैंने बताया आपको। हमारे जो प्रौद्योगिकी संस्थान है जैसे आईआईटी दिल्ली हो गया, वो सारी वहाँ पे स्थापना की जा रही है, सारी चीज़ें हम इसमें देख चुके हैं, ठीक है, ऑलरेडी। जो नेक्स्ट हमारा टॉपिक है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी ये बीमारी बहुत चर्चा में बनी हुई है। तो हम इसका ज्योग्राफिकल लोकेशन देखेंगे कि अलास्का जो है वो नाम रखा गया है इसका, तो अलास्का अलास्का से बिलोंग करता है। तो अलास्का की लोकेशन क्या है और उसकी हिस्ट्री क्या रही है, ठीक है। तो हमारा नाम क्या है, टॉपिक का नाम है What is Alaska pox? Pox Alaska reports first fatal case of viral disease. एक वायरल डिजीज है जिसका नाम क्या है, अलास्का अलास्का पॉक्स है। ये एक जूनोटिक डिजीज डिजीज है, मतलब कि जानवरों से लोगों में फैल रही है। देखिए कोई बीमारी जब जानवरों से लोगों में फैलती है तो इतनी ज़्यादा उससे नुकसान नहीं होता, लेकिन अगर वही बीमारी इंसान से इंसान में ट्रांसफ़र हो जा होने लगे ना, तब थोड़ी दिक्कत हो जाती है। क्योंकि देखिए कोई भी बीमारी अगर कोई जानवर है, मान लीजिए एक्स जानवर है, इससे फैल रही है, ठीक है, इसी से फैल रही है, तो स्पेसिफिक जानवर है, जब तक आप इसके कॉन्टैक्ट में नहीं आएंगे आपको बीमारी नहीं होगी, क्योंकि ये क्या है, इंसान से किसी इंसान में नहीं फैल रही है, ठीक है। तो इसलिए अपने आप में थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा भी फेवर रहता है हमारा। लेकिन अगर कोई बीमारी ऐसी हो जाए जो इंसानों से इंसानों में फैले, जैसे कोविड हुआ था, कोविड में क्या हो रहा था कि किसी एक व्यक्ति को है, अगर आप उसके संपर्क में आते हैं तो आप भी संक्रमित हो सकते हैं। तो ऐसी बीमारियां होती हैं जो अपने आप में बहुत घातक होती हैं। बट ये क्या है, जो अगर आपसे पूछता है कि अलास्का पॉक्स कैसी बीमारी है, तो ये एक जूनोटिक डिजीज़ है ये, ठीक है।
इसमें लिखा है पहली बार अलास्का में देखा गया, इसलिए इसका नाम अलास्का रखा गया। Alaska first fatal case of Alaska, a newly identified viral disease claims Kenai Peninsula man, ठीक है, केनाई पेनिनसुला में देखा गया है इसको। इसका देखते हैं क्या, it is an ortho orthopox virus that was first discovered in Alaska USA. 2015 में इसकी पहली बार खोज की गई थी। It is a double standard DNA virus belonging to the same gene, gene जो है ऑर्थोपॉक्स वायरस का जो सेम जो होता है, जिससे हमें क्या होता है मंकी स्मॉल पॉक्स होता है, मंकी पॉक्स होता है, काउ पॉक्स जो होता है ना, सेम उसकी तरह ही चीज़ें इस पर देखने को मिलती हैं कि स्किन में फोड़े होने लग जाते हैं, ये छाले होने लग जाते हैं, जो चीज़ें हम होते हैं ना कि जो स्मॉल पॉक्स वगैरह जो लोगों को होते हैं ना, वो सिम्टम्स सेम ही है, नाम इसलिए इसका भी नाम इसलिए इसका रखा गया क्या, अलास्का पॉक्स, ठीक है। अगर बात करें किस आ, किस फैमिली से बिलोंग करता है ये वायरस, तो क्या है, ऑर्थोपॉक्स वायरस है ये। Orthopox viruses are zoonotic viruses, मैंने बताया जूनोटिक हैं, that can infect various mammals including humans. Mammals को इन्फेक्ट करता है और इन्फेक्ट करता है और मैमल्स के थ्रू क्या करता है ये, ह्यूमंस को भी इन्फेक्ट करता है। Current evidence that indicates that the Alaska Alaska pox virus primarily occurs in small mammals, छोटे छोटे एनिमल्स जो होते हैं उनमें होता है। The virus has been most commonly identified in red red backed voles and shrews. जो जो दो जानवर हैं, क्या है, रेड बैक्ड वोल्स और श्रीव्स हैं, उनमें ही देखने को मिल रहा है अभी। तो अगर आपसे नाम पूछता आप यार नाम याद रखिएगा, ठीक है। सिम्टम्स की बात करें, सिम्टम्स क्या है इस बीमारी के, तो है skin lesions and other symptoms like swollen lymph nodes and joint and और मसल पेन। मसल पेन होगा आपका और पिंपल्स वगैरह हो, पिंपल्स मतलब छोटे छोटे दाने होने लगते हैं स्किन में, एजिटेशन होने लगती है, इरिटेशन होती है, इचिंग होती है, बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलती है, ठीक है। While human to human transactions transmission of Alaska pox has not yet been observed, some orthopox viruses can spread by direct contact with the lesions. क्या होता है कि अभी कोई भी ऐसा केस नहीं देखा गया जिसमें ये कहा जा सके कि ये क्या ह्यूमन से ह्यूमन ट्रांसफ़र हो सकता है, तो अभी ऐसा कुछ कंफर्म नहीं है। लेकिन क्या है, अगर आप जो भी जो भी बीमार पशु पक्षी वगैरह है जिससे ये फैल रहा है, अगर आप उसके उसके कॉन्टैक्ट में जाते हैं तो आपको बीमारी हो सकती है, ठीक है, आप याद रखिएगा। ये मैप थोड़ा सा क्लियर नहीं है, देख लेते हैं हम। अलास्का हमारा ये रहा, ये पूरा पोर्शन हमारा है, ये अलास्का का है, ठीक है, ठीक है, ये अलास्का का है। तो अभी ये यूएसए का पार्ट है, लेकिन पहले क्या था, ये रसिया का पार्ट था, ठीक है, ये रसिया का पार्ट था, पैसे देकर के यूएसए ने खरीदा है इसको। बात करते हैं तो यहाँ पे चुस्की चुक्सी सी है, बेरिंग सी है। अगर आपसे बात करें रसिया और अलास्का को कौन सा जो स्टेट है अलग करता है, तो बेरिंग स्टेट इसको अलग करती है, ठीक है। यहाँ ब्यूफोर्ट सी आपको देखने को मिल जाएगा, गल्फ ऑफ अलास्का आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे अगर आपसे पूछता है कि किस ओशन में है अलास्का, तो नॉर्थ पैसिफिक ओशन में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। ये सारे लोकेशंस वगैरह हैं, इतनी इंपॉर्टेंट आपको, बस इसको आप अच्छे से याद कर लीजिएगा। देखिए इसके बारे में कुछ फैक्ट भी लिखे हैं, क्या है, प्रशांत महासागर को ब्रिस्टल खाड़ी में अलग करते हुए जो बेरिंग सागर की एक शाखा है, प्रायद्वीपीय अलास्का की मुख्य भूमि से दक्षिणी पश्चिम में अलग लगभग 497 मील तक फैला हुआ है। और ये अलेशियन द्वीप समूह पर समाप्त होता है। अलेशियन द्वीप समूह अगर आपसे पूछा है तो कहाँ पे है? अलास्का में ही मिलेंगे आपको। अलास्का प्रायद्वीप शब्द उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के उत्तर पश्चिमी प्रक्षेपण को दर्शाता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्या है? ये उत्तर में आर्कटिक सागर, पश्चिम में बेरिंग जलडमरू और दक्षिण में प्रशांत सागर से घिरा हुआ है, ठीक है। अगर आपसे अलास्का पूछता है कि कौन कौन सी चीज़ें उसके आसपास हैं तो उत्तर में आपका आर्कटिक सागर हो जाएगा, पश्चिम में बेरिंग जलडमरू हमारा है मध्य है, और दक्षिण में क्या होगा, प्रशांत सागर है, ठीक है। ये चीज़ें चारों तरफ आपको तीनों तरफ मिल जाएंगे। यहाँ तो लैंड हो गया तो ये चीज़ तीनों तरफ है, ठीक है। प्रायद्वीप की लंबाई के साथ फैली हुई अलेशियन रेंज एक अत्यधिक सक्रिय ज्वालामुखी पर्वत श्रृंखला है और कई वन्यजीव शरणास्थलों और राष्ट्रीय उद्यानों का घर है। देखिए अलेशियन जो द्वीप है, अलेशियन जो रेंज हमारी है, ये पर्वत रेंज हमारी है, ये पर्वत रेंज है, अलेशियन जो रेंज है, ये क्वेश्चन आर ओ आर ओ में भी पूछा गया था आपसे, बहुत सारे पर्वत दिए थे, पूछा गया था कौन सी कंट्री से बिलोंग करता है। तो ये जो चीज़ें होती हैं ना छोटी छोटी, वो क्वेश्चंस में ऐसे आती है ना, अगर आपने अच्छे से पढ़ लिया, ध्यान से सुन लिया, तो आपके एग्जाम में बहुत हेल्पफुल होता है, ठीक है। उसको ध्यान से पढ़िएगा। देखिए फिर से फिर से मैंने एक मैप डाला है आपका, ये अलास्का का मैप डाला है, ये सारी चीज़ें फिर से आ, मैंने यहाँ पे लगाई हैं ताकि आप अच्छे से देख सको, ठीक है। ये ब्रिस्टल चैनल वगैरह आपसे पूछते हैं ब्रिस्टल चैनल कहाँ पर है, तो ये अलास्का में ही पाया जाएगा, आपको अलास्का में ही मिलेगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें हैं यहाँ पे, सब इंपॉर्टेंट हैं सारी अपने आप में, इसको एक बार अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक है। चलते नेक्स्ट पेज पर। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आज का टॉपिक है वो ओलिव रिडले टर्टल्स जो होते हैं, हर साल चर्चा का विषय बनते हैं क्योंकि बहुत बहुत मतलब बहुत बड़े लेवल पे नेस्टिंग करते हैं उड़ीसा वगैरह में उनके तटों पर, इसलिए अपने आप में बहुत चर्चा के विषय बनते हैं। और इनकी क्या हो रहा है, नेस्टिंग वगैरह जो हो रही है बहुत कम हो रही है, लोग इनको मार रहे हैं या फिर जो भी चीज़ें हैं, जो उनका प्रोडक्शन सिस्टम होता है वो थोड़ा डिस्टर्ब हो गया है। टेम्परेचर एक तो क्या है, इन्वायरमेंटल रीजन्स वगैरह कुछ हैं क्योंकि गर्म पानी में ही ये बच्चे देते हैं या अंडे देते हैं, लेकिन क्या हो रहा है कुछ चीज़ें ऐसी डिस्टर्ब हो रही है जिनकी वजह से इनकी जनसंख्या कम हो रही है लगातार, इसलिए अपने आप में चर्चा में बने रहते हैं, ठीक है। इसको देखते हैं क्या है, smallest and most abundant of the all sea turtles found in the world. सबसे छोटा है, वर्ल्ड का सबसे छोटा टर्टल टर्टल है ये। दी टर्टल्स आर कार्निवोरस, कार्निवोरस का मतलब क्या है, घास वगैरह भी खाते हैं ये, और जो समुद्र के अंदर रहते हैं तो घास भी खाते हैं, और वहाँ पे क्या होता है छोटे छोटे जो कीड़े मकोड़े जो एनिमल्स होते हैं पानी के अंदर उनको भी खाते हैं, ठीक है। Best known for their unique mass nesting called arribada. आपसे क्वेश्चन अगर पूछ सकता है एग्जाम के अरीबाड़ा क्या है, तो अरीबाड़ा क्या है, एक यूनिक जो नेस्टिंग सिस्टम है ना, जो ये टर्टल है ओलिव रिडले टर्टल का जो यूनिक नेस्टिंग सिस्टम है उसको बोलते हैं अरीबाड़ा, ठीक है। साइंटिफिक नेम क्या है इसका, साइंटिफिक नेम है लेपीडोचेलिस ओलिवेसिया, ठीक है, इसका नाम ये है। और also known as the Pacific ridley turtle, Pacific ridley turtle भी कहते हैं इसको क्योंकि पैसिफिक ओशन में भी ऐसे टर्टल्स आपको देखने को मिल जाएंगे। हैबिटेट की बात करें कहाँ कहाँ देखने को मिलेंगे आपको, तो found in the warm waters of the Pacific, Atlantic and Indian Ocean. तो आपको वार्म वाटर में ही मिलेंगे, जहाँ पे भी गर्म जलधारा होती है, गर्म पानी होता है, आपको वहीं देखने को मिलेंगे। तो पैसिफिक में मिल जाएंगे आपको, अटलांटिक में मिल जाएंगे और इंडियन ओशन में मिल जाएंगे, जिसकी हम बात कर रहे हैं अभी, ठीक है। Odisha's Gahirmatha marine sanctuary is known as the world largest rookery या colony of breeding animals of the sea turtles. Odisha की जो गहिरमाथा है ना, वो सबसे ज़्यादा ऑल ओवर वर्ल्ड में फेमस है, जो टर्टल्स वगैरह उनकी नेस्टिंग के लिए, ठीक है। आप इसको याद रखिएगा। ये तो इमेज क्लियर नहीं है, ये आर्टिकल लगाया था मैंने न्यूज़पेपर से निकाल करके। देखिए ये जो आपको दिख रहा है ना, रेड रेड पोर्शन जो दिख रहा है, ये है मास नेस्टिंग बीचेस, ऐसी जगह है जहाँ पर नेस्टिंग सबसे ज़्यादा हो रही है, ठीक है, सबसे ज़्यादा नेस्टिंग यहाँ पे हो रही है। और ये जो जो डॉट्स वगैरह में आपको दिख रहे हैं, ये है स्पॉटिक नेस्टिंग बीचेस, छोटे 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 छोटी चीज़ें हो रही हैं यहाँ पर। तो देखिए अगर बात करें olive ridley turtles nesting beaches, ये सारे रहे आपके। गहिरमाथा के लोकेशन पूछता है तो ये आपका गहिरमाथा के लोकेशन हो गया, ठीक है। यहाँ पे है धामरा, यहाँ पे है पारादीप। अगर नदी की बात करें, दो नदी आपसे पूछता है तो एक हो गया महानदी और एक हो गया देवी रिवर, ठीक है। और आप यहाँ पे ऋषिकुल ऋषिकुल्या भी रिवर आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो ये लोकेशन आप याद रखिएगा अच्छे से, एग्जाम में पूछ सकती है यहाँ पे देखिए, ठीक है। देखते हैं और नेक्स्ट क्या लिखा हो, ऑपरेशन ओलिविया जो है चलाया गया अभी भारत के द्वारा, उसके बारे में है। इंडियन कोस्ट के द्वारा चलाया जा रहा है। इंडियन कोस्ट गार्ड ने एक ऑपरेशन ओलिविया चलाया है इनके लिए। Helps protect olive ridley turtles as they congregated along Odisha coast for the breeding and nesting. जो वहाँ पर आते हैं ना नेस्टिंग और ब्रीडिंग के लिए, उनको प्रोटेक्ट किया जा सके, इसके लिए को, इंडियन कोस्ट गार्ड ने एक चलाया है ऑपरेशन। क्या नाम ऑपरेशन नाम है ऑपरेशन का? ऑपरेशन ओलिविया, ठीक है, आप याद रखिएगा। Mandatory use of turtle excluder devices to reduce accidental killing in the India. Accidental killing जो होती है उनको रखने रोकने के लिए जो चीज़ें हैं, नई नई चीज़ें लगाई जा रही हैं, ठीक है। टैगिंग की जा रही है, the tagging of the endangered olive ridley turtles की टैगिंग भी की जा रही है। देखिए ये हमने टर्टल बनाया है थोड़ा डिफ्रेंशिएट करने के लिए, अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है कि क्या डिफरेंस है, तो ये हमारा टर्टल हो गया और ये हमारे टर्टोइज हो गए, ठीक है। ये जो टर्टल्स वगैरह, not all turtles are tortoise, क्योंकि थोड़ा यूनिक होते हैं, but all tortoise are turtles, ठीक है। इनके ऐसे होते हैं फ्लिप बॉयज़ होते हैं, क्योंकि पानी में तैरते भी हैं ना। फ्लैप स्टीम लाइन सेल्स होती हैं इनके अंदर। टर्टल इन सी ये अंदर रहते हैं, eat both plants and animals, जिसके बारे में बता रही हूँ ना आपको, ऑलिव रिडले टर्टल्स इनके बारे में है ये कि प्लांट्स भी खाते हैं और एनिमल्स को भी खाते हैं। लेकिन क्या हो गया, जो ज़मीन पर रहते हैं सिर्फ चौंकी फुट होते हैं इनके। देखिए इनके क्या, इनको क्या करना है, पानी में तैरना है, तो इनके ऐसे होते हैं थोड़े से फ्लैपी टाइप का होता है कि अच्छे से तैर सके, लेकिन क्या होता है इनके पैर होते हैं, ठीक है। डोम शेप सेल होती है इनकी, थोड़े से हैवी होते हैं। देखिए पानी के अंदर तैरना है तो आपको थोड़ा सेल जो आपका बॉडी है ना थोड़ा हल्का होना चाहिए, इनका शरीर छोटा होता है इसलिए इनका शरीर बड़ा होता है। लिव्स मेनली ऑन लैंड, ज़्यादातर क्या होता है ज़मीन पर ही रहते हैं। Veggies is love, veggies is life, मतलब वेजिटेरियन बेचारे सब्जी ही खाते हैं, फूल पौधे पत्तियाँ ही खाते हैं, वेजीज मतलब उनकी फेवरेट है, ठीक है।
नेक्स्ट हमारा आर्टिकल है, मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट है हमारे गवर्नर के बारे में। अभी हाल ही में क्या देखने को मिल रहा है, गवर्नर की जो पोस्ट है वो बहुत ज़्यादा चर्चा में बनी हुई है कि गवर्नर आखिर अपॉइंट किस लिए किया जाते हैं, क्या वो सेंट्रल गवर्नमेंट के एक मतलब एजेंट के रूप में काम करने के लिए किया, उनको अपॉइंट किया जा रहा है, या फिर जो सेंटर हमारा है और स्टेट के बीच एक कड़ी के रूप में गवर्नर को अपॉइंट किया जा रहा है। लेकिन क्या हो रहा है, ये जो गवर्नर की पोस्ट है बहुत हमेशा चर्चा का विषय बनी रहती है, थोड़ा विवाद होता रहता है, वही अभी देखने को मिल रहा है, ठीक है। देखते हैं इसको नेक्स्ट क्या लिखा हुआ है, जो गवर्नर की पोस्ट है उसके बारे में हम देखेंगे। हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारे आर्टिकल्स हैं गवर्नर से रिलेटेड जो आपके एग्जाम से पूछ सकता है कि आ, मतलब गवर्नर किस आर्टिकल में कैसे कैसे डिस्कस किया जाता है, उनके राइट्स वगैरह क्या हैं। तो अगर बात करें तो आर्टिकल वन फिफ्टी थ्री से लेकर के वन सिक्सटी सेवन तक के आर्टिकल जो हमारे हैं, पार्ट पार्ट सिक्स जो हमारा है constitution deal with the state executive जो हमारा है, ये सब किसके लिए, गवर्नर के लिए है। Governor is chief executive head of state, state का चीफ एग्जीक्यूटिव हेड होता है। नॉमिनल एग्जीक्यूटिव हेड जो होता है also act as an agent of the central government. ये जो सेंटेंस है ना, also act as an agent of central government, इस पर सुप्रीम कोर्ट ने कई बार मना किया है कि देखिए जो जो गवर्नर होता है वो सेंट्रल गवर्नमेंट का कोई एजेंट नहीं है, उनको अलग से हमने स्पेसिफल स्पेसिफिक पावर्स वगैरह दी हैं और जो हमारा संविधान उनको स्पेसिफिक पावर्स देता ताकि जो भी अगर सब कोई भी ऐसी सिचुएशन आती है जहाँ पे जो हमारी मुख्यमंत्री हैं वहाँ पे जो हमारा जो सिस्टम हमारा काम है, गवर्नमेंट जो काम नहीं कर पा रही स्टेट की या कुछ भी ऐसी चीज़ें होता है तो जो गवर्नर है वो चीज़ संभाले, तो वो एक सेंट्रल गवर्नमेंट का एजेंट नहीं है, ठीक है। डुअल रोल हमारा होता है, जो भी गवर्नर तो डुअल रोल होता है। देखिए सेवेंथ जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुआ था 1956 में, governor for two or more states. अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है कि क्या एक गवर्नर किसी किन्हीं दो स्टेट का या दो से ज़्यादा स्टेट का सिंगल गवर्नर हो सकता है, तो हाँ हो सकता है, क्योंकि उनको डुअल रोल दिया गया है कि आप एक से ज़्यादा स्टेट्स के गवर्नर रह सकते हो साथ में, ठीक है। The governor is neither directly elected by the people nor indirectly elected, ना उसको डायरेक्टली इलेक्ट करते हैं ना ही इनडायरेक्टली इलेक्ट करते हैं, ठीक है। ये एक तो अपने आप में बहुत विवादास्पद मुद्दा रहता है। फिर क्या है, appointed by the president supreme court in nineteen seventy nine, not an employment under the central government. उनके अपॉइंटमेंट प्रेसिडेंट करते हैं, ठीक है। और साथ में क्या लिखा गया है कि वो भी वो कोई भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं होने चाहिए, ठीक है। इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशन ऑफिस क्वालिफिकेशंस वगैरह उनकी पूछिए अगर क्या होता है तो he should be a citizen of India, he should have completed the age of thirty five. मैंने बताया था आपको स्टार्टिंग में, बी पॉजिटिव, पॉजिटिव रहिए। देखिए अगर आपसे कोई गवर्नमेंट एग्जाम नहीं निकल रहा है तो जैसे पैंतीस साल के हो जाइए ना आप, क्या होता किसी भी किसी भी स्टेट का क्या बन सकते हैं आप, गवर्नर बन सकते हैं। तो बी पॉजिटिव, एकदम अच्छे से सोचिए, अच्छी चीज़ें, ठीक है।
Should be an outsider free from the local politics. लिखा तो है इसमें कि लोकल पॉलिटिक्स से फ्री होना चाहिए, आउटसाइडर होना चाहिए, लेकिन ऐसा होता नहीं है। जो भी जो भी पर्सन गवर्नर इलेक्ट होता है वो हंड्रेड परसेंट किसी न किसी पार्टी का सपोर्टर होता है, किसी न किसी पार्टी से बिलोंग करता है। तो ये स्टेटमेंट जो हमारा है अपने आप में विरोधाभास है, क्योंकि ऐसा कुछ फॉलो नहीं किया जा रहा है। अपॉइंट अपॉइंटिंग जो होती है, president is required to consult chief ministers violated, ये भी वायलेट हो रहा है कि जो अपॉइंटमेंट होती है इनकी चीफ मिनिस्टर जो हमारे प्रेसिडेंट हैं उनको चीफ मिनिस्टर के साथ डिस्कस करने के बाद अपॉइंटमेंट करनी चाहिए, लेकिन ये भी नहीं ये भी नहीं हो रहा है। Chief justice of chief chief justice of the concern state high court and his absence the senior most जज of that court five years from the date of which he enters upon his office. जिस दिन से वो ऑफिस ज्वाइन करते हैं उसके बाद लगातार मतलब लगभग उनका जो कार्यकाल है, अगर आपसे कार्यकाल पूछा जाता है जो हमारे गवर्नर होते हैं, जो राज्यपाल होते हैं, तो पाँच साल का कार्यकाल होता है जिस दिन से वो ऑफिस ज्वाइन करते हैं, ठीक है। Pleasure of president, resignation letter to the president. अगर बात करी जाए कि मतलब आ, किसके प्रसाद पर्यंत काम करते हैं या आ, कार्य करते हैं, तो प्रेसिडेंट के प्रसाद पर्यंत कार्य करते हैं। अगर उनको रिजाइन देना हो अपने पद से, अगर किसी गवर्नर को रिजाइन देना अपने पद से, तो किसको देंगे? वो देंगे प्रेसिडेंट को, ठीक है। अभी हाल ही में एक गवर्नर थे, आई थिंक पंजाब के थे, वो चर्चा में थे कि उन्होंने अपने पद से खुद ही इस्तीफा दे, तीन साल आई थिंक तीन साल हुए थे उन्होंने अपने पद से खुद ही इस्तीफा दे दिया था। तो लोगों ने पूछा था कि रीज़न क्या है, कोई पॉलिटिकल दबाव है या कोई और प्रेशर, तो उन्होंने बोला नहीं, मैं अपनी इच्छा स्वरूप ही मतलब रिज़ाइन दे रहा हूँ, तो आप मुझे उनका नाम बताइएगा, ठीक, कमेंट करके कि पंजाब के कौन से गवर्नर हैं जिन्होंने खुद ही रिज़ाइन दिया है। सुप्रीम कोर्ट के बारे में क्या लिखा है, pleasure of president is not just justifiable. उन्होंने बोला कि जो जो ये लिखा है ना कि प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट का है वो जस्टिफाइड नहीं है, ये नहीं देखने को मिल रहा है आजकल। हम अगर बात करें कि हम कौन सा मॉडल यूज़ करते हैं, मतलब किस मॉडल के तहत या कौन सा मॉडल यूज़ करके हम हमारे यहाँ गवर्नर की नियुक्ति करते हैं, तो अगर बात करें अमेरिकन मॉडल है तो उसका governor of the state is directly elected होता है, तो ये हम फॉलो नहीं करते हैं, ठीक है। कनेडियन मॉडल फॉलो करते हैं हम, गवर्नर ऑफ द प्रोविंस जो होता है is appointed by the governor general was accepted in constitution assembly. जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली था वहाँ पे हमने कनेडियन मॉडल एक्सेप्ट किया है, ठीक है। बात करेंगे पावर्स कौन कौन सी हैं, जो हमारे गवर्नर उनके पावर्स कौन कौन सी बिल को लेकर के अगर कोई उनके पास बिल भेजा जाता है तो वो उसमें कैसे कैसे कौन कौन से एक्शंस ले सकते हैं। Give his assent to the bill, चाहे तो अपनी सहमति दे दें। Withhold his assent to the bill, अपनी सहमति होल्ड कर लें, ठीक है। Return the bill, it is not a money bill, अगर मनी बिल नहीं है तो उसको रिटर्न भी कर सकते हैं। लेकिन क्या है, अगर आपने एक बार रिटर्न कर दिया और वहाँ से दोबारा आपको मिल गया तो आपको उस फिर आप उसको रिटर्न नहीं कर सकते, आपको पास करना पड़ेगा, ठीक है।
Reserve bill for consideration of president, president के लिए रिजर्व कर सकता है कोई भी बिल, अगर कोई भी ऐसी प्रस्तावना उनके पास आई हुई जिसको, जिसको वो विचार कर रहे हैं तो क्या कर सकते हैं, अपने पास रिजर्व कर सकते हैं ताकि वो प्रेसिडेंट को दिखा सके। The governor can also reserve the bill if it is of the following nature. अगर अलग अलग ये जो नेचर्स वगैरह हैं, इन नेचर्स का अगर कोई भी ऐसा बिल है तो गवर्नर क्या है उसको रिजर्व अपने पास रख सकता है। क्या है, ultra ultra vires that is against the provisions of the constitution. अगर कॉन्स्टिट्यूशन से, कॉन्स्टिट्यूशन हमारा जो है संविधान जो हमारा है उसके खिलाफ अगर कोई ऐसा देखने को मिलती चीज़ें तो उसको, जैसे कोई भी बिल आया या कोई भी ऐसा प्रस्ताव भेजा गया गवर्नर के पास जो लग रहा है गवर्नर को कि ये हमारे संविधान के खिलाफ है, ये जो हमारा रूल्स वगैरह बनाए गए उनके खिलाफ है, तो क्या कर सकता है उसको अपने आप अपने पास रख सकता है। Oppose the directive principle of the state, अगर हमारे डीपीएसपी का अपोजिशन हो रहा है, वहाँ मतलब डीपीएसपी का उल्लंघन किया जा रहा है, स्टेट पॉलिसी जो हमारी उसको अगर कर रहा है तो, तो भी गवर्नर रख सकता है। Against the larger interest of the country, अगर ऐसा हो रहा है कि जो जो बिल आया है उससे क्या होगा, जो हमारी भारत की जन जनता जनसंख्या है या फिर जिस स्टेट में वो लोकेटेड है वहाँ पे बहुत सारे लोगों का नुकसान हो सकता है या अफेक्ट हो सकते हैं, तो उसको भी होल्ड कर सकता है। Dealing with compulsory acquisitions of property under the article thirty one A of the constitution, अगर कोई भी लैंड रिलेटेड इश्यू है, प्रॉपर्टी से रिलेटेड इश्यू है, तो उसको भी वो अपने पास रख सकता है। आप मुझे बताइए जो हमारा थर्टी वन ए हमारा जो आ, हमारा फंडामेंटल राइट्स था, मतलब लैंड से रिलेटेड, ज़मीन जायदाद से या इकोनॉमिकली रिलेटेड था, उसको हटा दिया गया है फंडामेंटल राइट से, उसको अब लीगल राइट बना दिया गया। तो आप मुझे बताइए कि कौन से संविधान संशोधन के तहत बनाया गया है और अब उसे किस आर्टिकल में रखा गया है, ठीक है। अगर बात करें हमारे जो हमारे गवर्नर हैं उनके बारे में, तो सरकारिया कमीशन था 1983 में। It propose that the vice president of India and speaker of Lok Sabha should be consulted by the prime minister in the selection of governor. उन्होंने लिखा था, सरकारिया कमीशन जो हमारा अठारह सौ तिरासी में था, उन्होंने बोला था कि अगर आप किसी गवर्नर की नियुक्ति कर रहे हो तो आपको किससे किससे अपॉइंट, किससे किससे मतलब उनको कंसल्ट करना पड़ेगा, तो बोला vice president of India, speaker of Lok Sabha and prime minister, इन तीनों से कंसल्ट करके ही आप अपॉइंटमेंट करेंगे। चीज़ें देखने को मिलती नहीं। The national commission to review the working of the constitution two thousand में हुआ था। The commission suggested that the governor of a state should be appointed by the president after consulting with the chief minister of the state. मैंने बताया आपको इसका भी वॉलेशन हो रहा है। The justice Madan Mohan Punchhi कमी पुंछी कमीशन जो हमारा 2007 में आया था, उन्होंने क्या रिकमेंडेशन दी थी उनको देखते हैं। It recommended that a committee comprising the prime minister, home minister, vice president, speaker and the concerned chief minister should choose the governor. मतलब इतने सारे लोगों को मिल करके गवर्नर का सिलेक्शन करना चाहिए। ये भी चीज़ देखने को नहीं, सबका वायलेशन हो रहा है, मतलब टोटल जो भी रूल्स बनाए गए हैं किसी का भी, किसी को भी ठीक से फॉलो नहीं किया जा रहा है, अपने आप से जो मन जो मन करता है उसको ही अपॉइंट कर देते हैं, ठीक है। द पुंछी कमीशन जो हमारा है, committee recommended that uh, deleting the doctrine of uh, doctrine of pleasure from the constitution but backed the right of the governor to sanction the prosecution of the minister against the advice of the state government. क्या होता है कि जैसे कुछ होता है, कभी स्टेट गवर्नमेंट कुछ सजेशंस देती है तो जो हमारा गवर्नर है वो मना कर सकता है, ये चीज़ों को नहीं मान सकता है, तो इस चीज़ पे विवाद देखने को मिलता है। It also argued for a provision of impeachment of the governor by the state legislative. इन्होंने ये भी बोला था कि जो स्टेट लेजिस्लेटिव है जो इम्पीचमेंट करती है, मतलब महाभियोग चलाती है गवर्नर को हटाने के लिए, वो भी उसके अगेंस्ट भी उन्होंने बोला था कि ये अपने आप में ठीक बात नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, मैंने स्टार्टिंग बताया था ना आपको, यूपीआई जो है यूएई के साथ हम क्या कर रहे हैं, उनकी करेंसी और हमारी लोकल करेंसी में पेमेंट कर रहे हैं। तो अभी क्या हुआ है, श्रीलंका में बहुत चर्चा में रहा है, बहुत वायरल हुआ है ये चीज़, और आप instagram में वगैरह में देखें तो आपको रील्स मिल जाएंगे। इस पर क्या है, UPI payment services launched in Sri Lanka, Mauritius, PM Modi describe as it as special day. इसको स्पेशल डे की तरह ट्रीट किया है जो हमारे पीएम मोदी हैं उन्होंने। क्या किया गया है, मॉरिशस और श्रीलंका में यूपीआई के थ्रू पेमेंट किया गया है सक्सेसफुली, ठीक है। इसके बारे में लिखा हुआ है, in his remarks Mister Modi hope the new fintech services would help the two nations and said the UPI is implementing new responsibilities of uniting partner with India. UPI से यूज़ करके जो बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं अच्छी अच्छी, उसको प्रेज किया हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। देखते हैं क्या क्या कहाँ पे हुआ है। तो India unified payment trans interface जो हमारा यूपीआई है, अगर आपसे कहीं पूछता है यूपीआई का फुल फॉर्म तो आप याद रखिएगा इंडिया यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस है, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस का फुल फॉर्म है। Services will be rolled out in Sri Lanka and Mauritius at virtual ceremony. क्या हुआ है, श्रीलंका और मॉरिशस में देखने को मिली है। UPI is India's mobile based fast payment system है which facility, facilitate customers to make round to clock payments instantly using a virtual payment address created by the customers. Customer के द्वारा एक, एक एड्रेस क्रिएट किया था, मतलब जो भी कस्टमर होता है उनका स्पेशल आइडेंटिफिकेशन होता है, उनकी आईडी होती है। आई थिंक ऐसा क्वेश्चन भी आपका आर ओ आर में पूछा गया था। उसमें पूछा गया था कि अ, जो पिन होता है जब आप ट्रांसफ़र करते हो, पेमेंट एक दूसरे को करते हो, तो पिन जो होता है पी आई एन, उसका फुल फॉर्म पूछा था आपसे कि होता क्या है, ठीक है। तो आप एक बार कमेंट करके बताइए अगर आपको पता है तो। It eliminates the risk of sharing bank account detail by the remitters. क्या होता है, इसके पहले क्या होता है, आपको पूरी बैंक डिटेल्स, अपना नाम, अपना पता, अपना अकाउंट डिटेल्स सब कुछ देना पड़ता था अपना। ये इससे क्या थोड़ा रिस्क रहता है कि आपसे आपके अकाउंट से पैसे निकाले जा सकते हैं। लेकिन क्या है, अगर आप क्यू आर कोड स्कैन करके या फिर आप यू पी आई नंबर लेकर के पेमेंट कर दो तो ये सारे खतरे जो हैं टल जाते हैं। UPI supporters both person to person, P to P, मतलब आप चाहो तो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को भेज सकते हो। और इसके अलावा क्या होता है, पर्सन टू मर्चेंट, आप एक पर्सन आप हैं किसी दुकान पे पेमेंट करते हैं उसको बोलते हैं पर्सन टू मर्चेंट, ठीक है। Payments and also enables our user to send और रिसीव मनी। क्या होता है, आप पर्सन टू पर्सन पेमेंट कर सकते हो, पर्सन टू मर्चेंट पेमेंट कर सकते हो, आप पेमेंट कर भी सकते हो और ले भी सकते हो। यूपीआई का काम यही होता है, ठीक है। यूपीआई के बारे में लिखा गया है और भी चीज़ें।
Singapore has also become the first country with the which cross border person to person payment facilitate facilities have been launched. अगर बात करें सबसे पहले हमने यूपीआई किस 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 देश का शुरू किया था, तो सिंगापुर का शुरू किया था, ठीक है। फिर क्या लिखा है, UPI pay now partnership marks the world's first feature cloud based infrastructure and participation by non banking financial institution. जो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन वगैरह हैं वो इसमें पार्टनरशिप कर रहे हैं, इसमें आपस में एंगेज हो रहे हैं, तो ये ऑल ओवर वर्ल्ड का पहला है, ठीक है। बात करें हम कहाँ कहाँ पे यूपीआई से पैसे ले दे सकते हैं, तो यूके में कंट्रीज़ देखिए, यूके है, फ्रांस हो गया, यूएई हो गया, नेपाल हो गया, ओमान हो गया, भूटान हो गया, सिंगापुर हो गया, अभी मलेशिया हो गया, ठीक है। ये सारी चीज़ें ऑलरेडी चल रही हैं। ये इन कंट्रीज़ में आप यूपीआई के थ्रू पेमेंट कर सकते हो। अभी अभी श्रीलंका और एक और कंट्री हो गई, ठीक है। नेक्स्ट हमारा आर्टिकल क्या है, ये है थोड़ा सा एनिमल क्रुएलिटी के ले क्रुएलिटी को लेकर है, जो पोचर्स वगैरह होते हैं, जो शिकार करते हैं एनिमल्स वगैरह को, उनके बारे में लेकर के उनको पकड़ा गया है और उनको सजा भी दी जाएगी। Six forest official suspended for derelictions of duties in erstwhile Adilabad. Adilabad में ऐसा हुआ है कि जो फॉरेस्ट ऑफिसर्स थे उनकी लापरवाही की, उन्होंने लापरवाही की है और भी चीज़ें देखने को मिली जिसकी वजह से उनको सस्पेंड कर दिया गया है, ठीक है। तो क्या लिखा हुआ है, अगर बात करें आपसे पूछा जाएगा कंवल टाइगर रिजर्व कहाँ है, क्योंकि चर्चा में क्या था कंवल टाइगर रिजर्व में सारा चीज़ सारी चीज़ें हुई है, तो आपसे क्वेश्चन पूछे ना पूछे कि कौन थे, क्या व्यक्ति थे, कैसा था, वो नहीं पूछेगा, लेकिन आपसे पूछेगा कि कंवल टाइगर रिजर्व जो है लोकेशन क्या है उसकी, वहाँ पे कौन कौन से जानवर पाए जाते हैं, तो ये सब देखते हैं हम, ठीक है। It is a nature preserve located at Jannaram mandal of Mancherial district जो है old Adilabad district in the Telangana state of India. आपसे पूछे कि कहाँ पर है, तो तेलंगाना में आपको देखने को मिल जाएगा कंवल टाइगर रिजर्व, रिजर्व जो है आदिलाबाद डिस्ट्रिक्ट जो पुराना था उसको उसको है, ठीक है, वहाँ पे देखने को मिल जाएगा। The government of the India declares Kawal wildlife sanctuary to be tiger reserve in twenty twenty दो हज़ार बारह। दो हज़ार बारह में जो हमारा इंडियन गवर्नमेंट उन्होंने घोषणा की थी कि इसको टाइगर रिजर्व बनाया जाएगा, ठीक है, बनाया गया है दो हज़ार बारह में इसको, ठीक है। The reserve is the oldest sanctuary in the northern Telangana region of the state. It is well known for its uh, abundant flora and fauna. वहाँ पे फ्लोरा और फौना की बहुत सारी वैरायटीज़ मिलती हैं, बहुत सारी प्रजातियाँ मिलती हैं, इसलिए उसको उसको हम जानते हैं बहुत अच्छे तरीके से। अगर बात की जाए तो बहुत ओल्डेस्ट है और तेलंगाना को जो सेंचुरी बहुत सारी, तेलंगाना में बहुत सारी सेंचुरीज वगैरह देखने को मिलती हैं, तो उसमें सबसे ओल्डेस्ट सेंचुरी है जो वहाँ पर देखने को मिलती है, ठीक है। This sanctuary is catchment for the rivers Godavari and Kadam which flow towards the south of the sanctuary. क्या होता है अगर आपसे पूछता है कि इसमें कौन कौन सी नदियाँ आपको देखने को मिल जाएंगी, तो आपको मिलेंगी यहाँ पर गोदावरी एंड कदम, दो रिवर्स जो है वहाँ पे साउथ की तरफ वहाँ से होकर गुजरती हैं, ठीक है।
The KVS was established in 1965, इसकी स्थापना 1965 में हुई थी and later declares as a protection area, protected area को घोषित किया था 1999 में under act of wild protection act 1970। 1972 को जो हमारा प्रोटेक्शन एक्ट है, वाइल्ड प्रोटेक्शन एक्ट है, उसके तहत इसको 1999 में एक, एक तरीके से प्रोटेक्टेड एरिया घोषित किया गया था। Sanctuary is one of the richest teak of forest in the state with dense pristine areas free of human disturbance. ये अपने आप में बहुत घना एरिया है, वहाँ पे पेड़ पौधे वगैरह हो गया, फौना फ्लोरा मैंने बताया कि फौना फ्लोरा वहाँ पे बहुत सारा है, वो एरिया बहुत घना है अपने आप में, तो आपको क्या होगा वहाँ पे जो डिस्टर्बेंस है, ह्यूमन जो डिस्टर्बेंस वगैरह वो आपको बहुत कम देखने को मिलेगा, ठीक है। Dry deciduous teak forest mix with the bamboo, Terminalia, Pterocarpus और एन ए एनेजीसियस एंड कैसियस, ये सारे पौधे वगैरह हैं वहाँ पर, पेड़ वगैरह हैं, आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो आज का जो भी हमारा आर्टिकल था सारा कवर कर दिया है, जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैंने सारे कवर किए कर दिए हैं, नेशनल हैं, इंटरनेशनल हैं, कुछ जोग्राफिकल थे, कुछ पॉलिटिकल थे, सब कवर कर दिए हैं। तो आई होप आप, आपको सारी वीडियो जो भी मेरे हैं वो सब अच्छे लग रहे होंगे। तो अगर आपको मेरी, मेरा वीडियो कोई भी अच्छा लगे प्लीज़ मेरा वीडियो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आने वाली वीडियो जो भी आपको टाइम से मिल पाए। मैंने आपको डेली बता रही हूँ, बताया भी मैंने कई बार आपको कि हम यूपीएससी यूपीपीसीएस के लिए एक फाउंडेशन कोर्स हमने स्टार्ट किया है जो एनसीईआरटी बेस्ड है, जिसमें क्या होगा सिक्स टू ट्वेल्थ की एनसीईआरटी आपको कवर कराई जाएंगी, बोथ लैंग्वेज में होंगी, हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल रहेंगी। तो आप अगर ज्वाइन करना चाहते तो ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और अच्छे से पढ़ते रहिएगा, आने वाले एग्जाम्स में आप अच्छा एक तक अच्छा परफॉर्म करिएगा ताकि जो भी एग्जाम्स वगैरह हैं वो आपके क्रैक हों, पॉजिटिव रिजल्ट्स वगैरह आएँ। जो डिसअपॉइंटमेंट होती है ना पेपर कैंसिल होने पे, पेपर, पेपर लीक होने पे या एग्जाम क्वालिफाई नहीं होने पे, वो सारी डिसअपॉइंटमेंट आपकी कम हो जाए, ठीक है। तो अच्छे से पढ़ते रहिएगा। Have a good day, thank you.